आज के इस वीडियो में हम लोग Price Action से रिलेटेड एक बहुत अच्छे सिस्टम और एक बहुत अच्छी strategy के ऊपर डिस्कशन करेंगे, जिसमें हायर टाइम फ्रेम पर सबसे पहले हम लोग एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस डिफाइन करेंगे एंड लोअर टाइम फ्रेम पर जाकर के उसके अंदर कंफर्मेशंस लेकर के किस तरह से हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, कैसे स्टॉप लॉसेस लगा सकते हैं, क्या हमारे टारगेट्स रह सकते हैं। इस एक छोटे से पॉइंट के ऊपर, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके ऊपर हम लोग डिस्कशन करेंगे। So thank you and welcome to the studio. इस सिस्टम में जो हमको एलिमेंट्स यूज करने, जो टाइम फ्रेम यूज करना है, हायर टाइम फ्रेम पर हम सबसे ज्यादा और सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज यूज करनी है टाइम फ्रेम में, वो होगा मेरा day time frame. One day time frame हम इसके अंदर यूज करेंगे। एंड सेकंड थिंग, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो होगा वो होता है मेरा volume का। सो वॉल्यूम्स का रोल इसके अंदर बहुत ज्यादा होगा, because volume और प्राइस इनको देखते हुए ही काम करना होगा। उसके बाद में फुल मंथ, मतलब कि प्रीवियस मंथ मेरा जितना भी होगा, प्रीवियस मंथ में प्राइस ने क्या हाई लगाया है एंड क्या लो है उसका, इसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। सो, सबसे इंपॉर्टेंट हो जाएगा मेरा हाई और हाई के बाद में लो, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाएंगे। तो दो चीजें अगेन फुल मंथ में, यानी कि प्रीवियस जो मेरा मंथ निकला है, इस बीते हुए महीने में सबसे ज्यादा volume किस दिन ट्रेड हुई है। एक्चुअली वॉल्यूम्स को जरूरत नहीं है समझाने की, because मेरे वीडियोस देख रहे हैं तो काफी हद तक वॉल्यूम्स से इंफॉर्मेशन आपको होगी, वॉल्यूम्स की जानकारी आपको होगी। तो कब किस दिन सबसे ज्यादा ट्रांजैक्शंस हुए हैं वॉल्यूम्स के थ्रू हम ये पता लगाएंगे। तो लास्ट मंथ जो हमारा मंथ गया है लास्ट टाइम, इसमें सबसे ज्यादा volume किस दिन आई है, सो हाई वॉल्यूम्स को हमें मार्क करना होगा। तो volume को हमें लेकर के प्रीवियस मंथ में सबसे हाई volume की जो कैंडल होगी हम उसका यूज करेंगे। सो यहाँ पर लिख सकते हैं हम लोग हाई volume कैंडल। सो ये पांच चीजें हो गई। अगेन यहाँ पर जो हमें देखना है, जब हम इसको और आगे की तरफ लेकर के जाएंगे तो, तो कुछ एक सिस्टम्स निकल के आएंगे। जैसे मेरे पास कितने सपोर्ट्स और कितने रेजिस्टेंस होंगे, तो टोटल मेरे पास यहाँ पर चार सपोर्ट हो जाएंगे, जो कि जिनका यूज हम लोअर टाइम फ्रेम पर ट्रेंड में जब हम एंटर करेंगे तो उसके अंदर यूज करना होता है। तो चार सपोर्ट पॉइंट्स होंगे एंड चार रेजिस्टेंस पॉइंट्स भी होंगे। तो कुल मिलाकर हमारे पास यहाँ पर चार सपोर्ट और चार रेजिस्टेंस निकलते हैं। हमें कहाँ पर एंट्री लेनी है, क्या स्टॉप loss होगा, क्या टारगेट होगा, इन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर काफी ज्यादा डीपली डिस्कशन करेंगे। बहुत मेहनत लगती है इस तरह के वीडियोस बनाने में, उसे आप लोगों तक पहुंचाने में। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है तो उसको जरूर से जरूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए, because इस तरह के कॉन्टेंट्स यहाँ पर आपको हमेशा जितना ज्यादा से ज्यादा हो सकेगा हम आपके लिए लाने की कोशिश करते रहते हैं। ओके, सो आगे बढ़ते हैं एंड यहाँ पर देखिए सबसे ज्यादा जो हम लोग यूज करने वाले हैं, फिर से कहेंगे वॉल्यूम्स का यहाँ पर और प्राइस का दोनों को मिला करके हम यूज करेंगे। प्रीवियस मंथ, लास्ट जो भी मंथ मेरा गया है, जैसे कि ये हम डिवाइड कर देते हैं अपने इस पार्ट को दो भागों में। एक तो मेरा हो जाएगा प्रीवियस मंथ का और एक हो जाएगा upcoming month. Okay, so previous month में लाइक ये मेरी वॉल्यूम्स हैं कुछ। सो ये तो हो गया अपना वॉल्यूम्स का स्ट्रक्चर। एंड वॉल्यूम्स के बाद में अब यहाँ पर जरूरत पड़ेगी हमको प्राइस की। प्राइस के मूवमेंट्स क्या हुए हैं, लास्ट फुल मंथ में प्राइस का ट्रेंड अप साइड में था या फिर डाउन साइड में था। उसके अंदर अब हमें जरूरत पड़ेगी प्राइस कैंडल्स की। सो प्राइस कैंडल्स में जो भी हाई लगा होगा मेरा, जितना भी हाई होगा, हम उसका हाई और लो मार्क करेंगे। अब सपोज कि मेरा जो हाई है वो यहाँ पर है और जो लो है वो यहाँ पर है। हमारे लिए ये दो पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। सबसे पहला ये दो पॉइंट्स मेरे लिए इंपॉर्टेंट होंगे। कौन कौन से? जो भी मेरा पूरे मंथ का हाई होगा वो, और जो भी मेरा फुल मंथ का लो होगा वो। ये हो गया मेरा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, मतलब हाई और लो। ओके, अगेन यहां पर एक जो चीज देखने वाली है, आप लोग वॉल्यूम्स में देख पा रहे होंगे कि ये वाली जो volume है ये पूरे मंथ में सबसे ज्यादा वॉल्यूम्स निकल करके आई थी। अभी हमें क्या करना है, इस volume की भी जरूरत हमें नेक्स्ट मंथ पड़ने वाली है। सो हम इसको भी मार्क करके रख लेंगे जैसे मेरा मंथ स्टार्ट होने वाला होगा तब। सो यहाँ पर इस volume की जो भी कैंडल होगी हमें उसको मार्क कर लेना है। इंपॉर्टेंट वॉल्यूम्स की जब हमने बात की तो देखिए यहाँ पर कौन सी इंपॉर्टेंट volume थी, ये वाली। इसका जो प्राइस था वो था ये वाला। हमने इसका हाई और इसका लो ये मार्क कर लिया, और टोटल जो अभी हमने लो मार्क किया था पूरे मंथ का, हम उसका लो भी मार्क कर लेते हैं। ओके, लाइक सो टोटल मेरे पास देखिए क्या हो गया, ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस पॉइंट्स ये निकला है। चार लाइंस हो गए, चार चार लाइंस मेरे पास हो गए। सो अब हमें क्या करना है, यहाँ पर जो अपर रेंज होगी मेरी वो मेरे लिए सपोर्ट की तरह काम करेगी। आपको मालूम होगा कि प्राइस जब किसी रेंज के ऊपर होगा तो वो सपोर्ट होगा, किसी रेंज के ऊपर होता है तो वो सपोर्ट होता है, किसी रेंज के ऊपर होगा तो वो सपोर्ट होगा, और जब प्राइस किसी एक रेंज के नीचे होगा तो वो मेरे लिए रेजिस्टेंस पॉइंट होगा। रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस और फिर ये रेजिस्टेंस। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि मेरे पास चार सपोर्ट है और चार रेजिस्टेंस पॉइंट्स निकल करके आ गए। ओके, चार चार लाइंस हो गए। एंड अब हमें क्या करना है नेक्स्ट पूरे मंथ, बिकॉज ये जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस निकल करके आ गए, जितनी आसानी से जितने कम समय में हम ये आपको बता रहे हैं, बहुत ज़्यादा समय लग गया था हमको इसके पीछे के लॉजिक समझने में, इसके पीछे की मूवमेंट समझने में, इसके पीछे के रीजन समझने में, क्यों ये इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप इसको मार्क करना सीख लेते हो, इसके ऊपर अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हो, किसी के पास आपको जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ और सिर्फ इस छोटे से सिस्टम के थ्रू आप बहुत सारा पैसा बना पाओगे। लेकिन हम फिर से कहेंगे ये कोई शॉर्टकट नहीं है, अच्छा खासा समय देना पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ इस सिस्टम के थ्रू नहीं, आपका क्या एक्सपीरियंस है, मार्केट को देख करके आप क्या सेंस कर पाते हो, मार्केट को देख करके आप क्या इमेज कर पा रहे हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो धीरे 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 धीरे, क्योंकि Price Action किसी एक सिस्टम किसी एक strategy का नाम नहीं है, यहाँ पर छोटी छोटी कड़ियां एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। लास्ट मंथ में या जिस भी दिन हम ट्रेड करें, फाइव फाइव मिनट्स पर भी जो भी एक एक कैंडल बन रही है ना, अपनी जगह पर उसकी एक इंपॉर्टेंस होती है, बिकॉज हर जगह पर बायर्स और सेलर्स एक्टिव हैं। कहां पर कब कितने बायर्स और सेलर्स एक्टिव हो जाएंगे कोई नहीं जानता, कोई भी नहीं जानता।
तो इसीलिए ये जो भी सिस्टम हम बता रहे हैं इसको ले करके कम अमाउंट के साथ, पहली चीज़ तो पहले आप इसकी प्रैक्टिस करिए। जब थोड़े दिन प्रैक्टिस हो जाए उसके बाद में कम अमाउंट के साथ आप इसके ऊपर अपनी स्ट्रेटजीज को अप्लाई कीजिए और कम अमाउंट के साथ इसके अंदर ट्रेडिंग स्टार्ट कीजिए। सो आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अगले नेक्स्ट मंथ के लिए मेरे पास ये कुछ सपोर्ट और रेजिस्टेंस चले हैं। हमें ये देखना है, कोई भी स्टॉक आप ऐसे मार्क करके रख लीजिए। इसके बाद में हमारा जो काम होगा नेक्स्ट, प्राइस कब कब आपका इस रेंज के पास में आएगा। जब जब प्राइस आपका इस रेंज के पास में ट्रेवल करेगा आपको यहां से ट्रेड एग्जीक्यूट करना होता है। जब जब प्राइस आपका इस रेंज पर आएगा, अब ये ऊपर चला गया, हमें मतलब ही नहीं है, फिर से हम वेट करेंगे कि प्राइस मेरा नीचे की दिशा तक गिरे। अगर ऊपर की तरफ जा रहा है प्राइस तो हम वेट करेंगे कि प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जाएगा, यहां पर, यहां पर हम इसको ट्रेड करेंगे और अगर उस रेंज के नीचे निकल आया तो हम इसको ट्रेड नहीं करेंगे, फिर से ये नीचे की दिशा में। ओके, तो ये आपके सपोर्ट और रेजिस्टेंस बन गए। ओके, अगेन प्राइस जब हमारी रेंज को छोड़ करके अप या डाउन करेगा या फिर इन बिटवीन जब ये वर्क करने लगेगा, हम इसको इग्नोर करेंगे। वापस जब प्राइस मेरा अपर रेंज को टच करेगा तब जाकर के हम यहाँ पर इसका आ, ये रेंज वापस से मेरे लिए वर्क करने लगेगी। इस तरह से आपका ये पूरा सिस्टम, इस तरह से आपकी पूरी स्ट्रेटजी काम करेगी। सो जो हाइज होते हैं और जो लो पॉइंट होते हैं यही मेरे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। और अब नेक्स्ट पॉइंट हमारे निकल करके आता है, क्योंकि अब जब हमने हायर टाइम फ्रेम पर अपने फॉर्मेशंस को ड्रॉ कर लिया है, अपने सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लाइंस को ड्रॉ कर लिया है, अब हमें आना होगा लोअर टाइम फ्रेम के अंदर। लोअर टाइम फ्रेम के अंदर जरूरत पड़ती है हमको एंट्रीज की, स्टॉप लॉसेस की और टारगेट्स की। So entry, stop loss, target किस तरह से डिफाइन करेंगे? टाइम फ्रेम जो एंट्री और स्टॉप लॉसेस के लिए हमको यूज करना है वो होगा मेरा फाइव मिनट्स का। एंड अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है मेरा एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट का। तो टोटल मेरे पास देखिए ग्यारह एलिमेंट्स हो गए जिनके जिनको हमें ध्यान में रखना होगा, जिनकी हेल्प हमको लेनी होगी, हमें इसको भूलना नहीं है पूरे सिस्टम पर जब हम काम करेंगे और यूज करेंगे उसको। अब एंट्रीज के लिए हमें यहाँ पर यूज करना है सबसे ज्यादा, देखिए फिर से हम बता रहे हैं, एंट्रीज के लिए अपनी इन वाली फॉर्मेशंस का यूज करना है। ये जो हाइज हमने मार्क कर रखे हैं इन हाइज का यूज करना है। प्राइस जब जब हमारी इस रेंज पर आएगा हम एक्टिव हो जाएंगे, जब जब प्राइस मेरा इस रेंज पर आएगा हम एक्टिव हो जाएंगे, जब जब प्राइस मेरा हमारी इस रेंज पर आएगा हम एक्टिव हो जाएंगे। सपोर्ट पर अगर कोई प्राइस है तो आपको देखना होगा कि यहाँ से हमें सिर्फ और सिर्फ बाइंग की अपॉर्चुनिटीज फाइंड करनी है। अगर प्राइस मेरा सपोर्ट के ऊपर ट्रेवल कर रहा है, इसको, इसको इस चीज को सिर्फ और सिर्फ समझिएगा। प्राइस अगर आपका आपके सपोर्ट पॉइंट्स, ये जितने भी सपोर्ट्स हमने ड्रॉ कर रखे हैं, इन सपोर्ट्स के ऊपर अगर ट्रेवल कर रहा है तो हम अपने सपोर्ट्स के ऊपर सिर्फ और सिर्फ बाइंग ही करेंगे, उसके अंदर हम सेलिंग्स नहीं ढूंढेंगे। बाइंग करना कैसे है? बहुत सारे बुलिश स्ट्रक्चर्स हैं जो कि आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे, बुक्स पे मिल जाएंगे, जिनके कई जगह पर रिसोर्सेस हैं, आपको वहां पर बुलिश स्ट्रक्चर्स मिल जाएंगे। बुलिश कैंडलस्टिक आप डालोगे यूट्यूब पर या फिर गूगल पर, बहुत सारे पैटर्न्स निकल के आएंगे।
कोई भी पैटर्न आपको अपने इस सपोर्ट पर फाइंड कर लेना है। जब उस बुलिश स्ट्रक्चर का ब्रेकआउट अप साइड की तरफ होगा, आप उसी स्ट्रक्चर के लो पर स्टॉप लॉस, हाई के ब्रेकआउट हो जाने के बाद में अप साइड पर एंट्री, और जो भी आपका risk and reward ratio one ratio two या थ्री के लिए आप काम कर रहे हो तो वन रेशियो टू मान के चलिए, वन रेशियो टू या थ्री, वन रेशियो थ्री में आप अपने प्रॉफिट्स बुक करोगे और उस स्ट्रक्चर के नीचे का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। प्राइस अगर आपका रेजिस्टेंस के नीचे है तो यहाँ पर हमें क्या देखना है कि रेजिस्टेंस के नीचे अगर आपका प्राइस ट्रेवल कर रहा है तो स्ट्रक्चर्स हमें फाइंड करने। लाइक यहाँ पर आप मान के चलिए कि आपको मदर कैंडल कोई मिल गई, जब उस मदर कैंडल का लो ब्रेक होगा हम इसके थोड़ा सा ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे, उस मदर कैंडल के लो के नीचे अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। यहाँ पर ये मेरा एंट्री का पॉइंट होगा, ये मेरा स्टॉप लॉस बनेगा और लोस के मेरे टारगेट होंगे। टेक्निकली अगर हम देखते हैं तो प्रीवियस जो भी स्विंग्स होंगे वहां पर आप अपने टारगेट्स लगा सकते हो, और अगर मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग देखते हो तो वन रेशियो टू या फिर थ्री के टारगेट्स आप अपने लगाओगे इस सिस्टम के अकॉर्डिंग, इससे ज्यादा के टारगेट्स बुक नहीं करने हैं। तो रेजिस्टेंस के नीचे हमेशा शॉर्ट किया जाएगा प्राइस को एंड सपोर्ट के नीचे हमेशा बाय, सपोर्ट के ऊपर हमेशा बाई किया जाएगा। ओके, छोटी सी चीज है, हम फिर से कहेंगे बताने को हमने बहुत जल्दी बहुत आसानी से ये सारा सिस्टम समझा दिया है, प्रैक्टिस करने में समय लगेगा इसके ऊपर, समय दीजिए, थोड़ा सा इन्वेस्ट कीजिए अपने टाइम के ऊपर, अच्छी तरह से Price Action को पकड़ने की, उसको पढ़ने की कोशिश कीजिए। Price Action को एक या दो दिन का खेल नहीं है, ये इंडिकेटर वाली ट्रेडिंग नहीं है कि हमने बोल दिया कि पाँच से बीस का मूविंग एवरेज आपका क्रॉस ओवर हो जाए, उधर ओवर सोल्ड ओवर बॉट हो जाए, वो आर एस आई वगैरह ये सब नहीं है, हमेशा फेल हो जाएगी। हमेशा इंडिकेटर्स Price Action के आगे गिर जाते हैं हमेशा। आज नहीं तो कल आपको Price Action के ऊपर शिफ्ट होना पड़ेगा। ये जो भी सिस्टम है ना, आप कोई भी इंडिकेटर आपको नहीं बता सकता कि प्राइस अगर एक बार हाई पर है वो नहीं बोलेगा कि ओवर सोल्ड या ओवर बॉट, ये आप खुद समझ जाओगे, आपको इंडिकेटर्स की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अपने आप को कैपेबल बनाइए, किसी इंडिकेटर वगैरह के ऊपर भरोसा मत कीजिए, बहुत ट्रैप करते हैं। ये सिर्फ हम ही नहीं, आप भी शायद इस बात से डिसएग्री नहीं करते होगे कि जब आप इंडिकेटर्स के थ्रू ट्रेड करते हो तो बहुत सारे ट्रेड्स में स्टॉप लॉसेस जाते हैं, फेल हो जाते हैं इंडिकेटर्स, वो रॉन्ग सिग्नल देते हैं हमको। Price Action पर शिफ्ट होना पड़ेगा। ओके, धीरे धीरे करके इसके ऊपर शिफ्ट होइए। एंड अभी चलते हैं charts के ऊपर हम लोग, और charts के ऊपर इसको डिफाइन करने की कोशिश करते हैं कि चार्ट पर ये किस तरह से वर्क करेगी और charts के ऊपर हमें काम कैसे करना है। सो charts के ऊपर कोई भी रैंडमली कोई भी चार्ट हम लोग देख लेते हैं। सो, यहाँ पर जैसे एक्सिस है बीपी, चलिए बीपीसीएल देखते हैं। अब बीपीसीएल में हमको मार्किंग करनी है, वॉल्यूम्स को हाइड कर देते हैं। ओके, सो ये जो मेरा मंथ चल रहा है, मार्किंग कैसे करनी है आपको, ये हमारा जनवरी चल रहा है एंड जनवरी के बाद से 28 दिसंबर, 29 दिसंबर, 13 दिसंबर, 31 एंड ये थर्ड ऑफ जनवरी। चलिए ये मेरी लास्ट कैंडल थी ये वाली। सो, यहाँ पर एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लेते हैं हम लोग। ओके, एंड यहाँ पर दिसंबर दिसंबर दिसंबर, नवंबर, तो ये मेरा लास्ट मंथ था दिसंबर का। अभी हमें क्या करना है, जस्ट हम दिसंबर का हाई मार्क करेंगे एंड दिसंबर का लो मार्क करेंगे। हाइस और लोज हमने मार्क कर लिया। अब यहाँ पर देखना है सबसे ज़्यादा volume की कैंडल मेरी कौन सी है। वॉल्यूम्स को ऑन कर लिया, सिंपल है, ट्वेंटी दिसंबर की कैंडल, हाई लो, ये हो गया। अब हम इसका कलर कर देते हैं चेंज, हो गया। नेक्स्ट फुल मंथ के लिए मेरे पास रेंजेस ड्रॉ हो गई हैं। अब हमें कुछ भी नहीं करना है, जैसा अभी हमने बताया आपको कि अपनी रेंज का वेट करना है, वॉल्यूम्स को ऑफ कर देते हैं। ओके, ये सारी चीज़ें जब क्लास में डिस्कस की जाती है तो और भी ज़्यादा इसको डीपली डिस्कस करते हैं। वॉल्यूम्स के क्या रोल्स होंगे, कैसे पता चलेगा कि प्राइस अभी ट्रेडेबल है और अभी हमें इसके अंदर ट्रेड नहीं करना चाहिए, प्राइस में कब सपोर्ट पर सपोर्ट्स कंफर्म हो रहे हैं, रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस कैसे कंफर्म हो रहे हैं, कि जितना ज़्यादा आप इसके अंदर इन्वॉल्व होते जाओगे उतना ही ज़्यादा ये आपको समझ में आने लगेगा। सपोर्ट्स और फिर रेजिस्टेंस, जैसे अभी हमें सिर्फ और सिर्फ वेट करना है, कुछ नहीं करना है। यहाँ पर बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगी, बहुत सारी। प्राइस देखिए इसी एक रेंज से डाउन साइड की तरफ गिरा है, इस एक रेंज से डाउन साइड की तरफ गिरा है। जब ये इन बिटवीन है, हमें तो काम ही नहीं करना है ना, हम देखेंगे ही नहीं इसको। जब जब प्राइस मेरा हमारी रेंज पर आएगा हम इसके अंदर काम करेंगे। हमेशा अपनी रेंज को ड्रॉ कर लीजिए, ड्रॉ कर लेने के बाद में इसके अंदर अपने लेवल्स का वेट कीजिए। जब भी आपको शॉर्ट करना है या फिर बाई करना है प्राइस को। ट्वेंटी एट्थ को देखिए यहाँ पर क्या हुआ, ट्वेंटी फोर्थ को, सॉरी ट्वेंटी फोर्थ पर हम चले जाएंगे फाइव मिनट्स में। आइए देखिए कब कब आया है, फिर ट्वेंटी फिफ्थ को भी आया, हम ट्वेंटी फिफ्थ को भी एनालाइज करेंगे इसको। ये फिर ट्वेंटी सेवन को भी आए, हम ट्वेंटी सेवन को भी एनालाइज करेंगे। ओके, तीनों दिन चलिए इसको एनालाइज करते हैं हम लोग। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, कोई बात नहीं। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी हमने क्या कहा कि जब प्राइस मेरा सपोर्ट के नीचे ट्रेवल करेगा तो हम इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ सेलिंग ही करेंगे, सेलिंग के अलावा और कुछ नहीं। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, अगर मदर कैंडल हम मान लेते हैं अपनी नाइन फिफ्टीन के लो को, जब प्राइस मेरा लो के नीचे निकलता है ब्रेकआउट्स के बाद में हम इसके अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। नाइन फिफ्टीन की कैंडल को एक मदर कैंडल हम लोग मान सकते हैं। जैसे ही प्राइस नाइन फिफ्टीन के लो के नीचे आया, देखिए क्या हो रहा है, नाइन फिफ्टीन के अंदर ही हमारी नाइन ट्वेंटी की कैंडल, उसके बाद में नाइन ट्वेंटी फाइव की कैंडल, अगेन यहाँ से देखिए प्राइस मेरा रिजेक्ट हो गया, मतलब नाइन फिफ्टी के लो से प्राइस अप साइड की तरफ रिजेक्ट हो गया, मतलब कि यहाँ से कहीं ना कहीं सपोर्ट मिल रहा है। अगेन मेरा नाइन थर्टी फाइव पर प्राइस नीचे निकलने की कोशिश कर रहा है, फिर से अप साइड कन्वर्ट हो गया, और वापस देखिए नाइन थर्टी फाइव की रेंज को ब्रेक करके प्राइस मेरा अप साइड में चला गया। अब अगर इसको ऊपर निकलना है तो निकल जाना। फिर से देखिए नाइन फिफ्टीन के हाइस को प्रोटेक्ट कर रहा है, उसके बाद में फिर से देखिए नाइन ट्वेंटी फाइव के हाई को भी प्रोटेक्ट कर रहा है, यहाँ पर भी हाई प्रोटेक्ट हो रहे हैं। समझ में आ रहा है कुछ? यहाँ पर छोटी छोटी चीज़ें हैं, मतलब हाइस प्रोटेक्ट हो रहे हैं और सपोर्ट ब्रेक हो रहे हैं। ये देखिए पहले नाइन ट्वेंटी का सपोर्ट ब्रेक हुआ, मतलब लो ब्रेक हुआ, नाइन ट्वेंटी का लो किसने ब्रेक किया, नाइन ट्वेंटी फाइव ने, नाइन ट्वेंटी फाइव का भी लो ब्रेक हो गया, उसके बाद में नाइन थर्टी का भी लो ब्रेक हो गया, नाइन थर्टी फाइव से लोज ब्रेक हो रहे हैं और अपर रेंजेस प्रोटेक्ट हो रही हैं। छोटे छोटे सिग्नल्स होते हैं ये, जैसे जैसे प्रैक्टिस आपकी बढ़ती चली जाएगी इसके ऊपर, वैसे वैसे आपका नज़रिया चेंज होता चला जाएगा।
फिलहाल ये अपना टॉपिक नहीं है आज का डिस्कशन का, सो हम इसको कर देते हैं डिलीट। जैसे ही प्राइस ने 915 के नीचे अपनी क्लोजिंग दी, इसके अंदर देखिए मूवमेंट शुरू हो गए और जब तक 915 के नीचे क्लोजिंग नहीं हुई थी ये प्राइस साइडवेज ही रहा था। इस तरह से आपकी जो एंट्री का पॉइंट बन सकता है वो 915 का जस्ट लो और हाइस के ऊपर जो भी आपके स्विंग्स होंगे उसके ऊपर आप अपने स्टॉप लॉसेस लगा सकते हो। अब हमें सिर्फ और सिर्फ अपने टारगेट्स के लिए वेट करना है। ओके, तो यहाँ पर भी देखिए एक ठीक ठाक मूव ब्रेकआउट के बाद आपको मिला है, लेकिन रेंजेस डिफाइन होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप इसको कहीं पर भी यूज़ करो, कहीं पर भी यूज़ नहीं करने हैं। कहाँ पर यूज़ करने हैं वो हमारी ये रेंजेस सेपरेट है। देखिए इस रेंज ने कितना अच्छा वर्क किया है, उस रेंज पर जाकर के ही प्राइस वगैरह नीचे की दिशा में गिर गया। ट्वेंटी फिफ्थ को देखिए क्या हुआ है। ट्वेंटी फिफ्थ को जो मेरा प्राइस ओपन हुआ है वो नीचे की दिशा में ओपन हो गया, मतलब प्रीवियस डे का लो ब्रेक करके प्राइस मेरा ओपन हुआ और यहीं से प्राइस मेरा अप साइड की तरफ शिफ्ट हो गया। अब हम इसको ट्रेड नहीं करेंगे, क्योंकि क्यों ट्रेड नहीं करेंगे, कुछ एक रूल्स हैं। लाइक अगर कोई स्टॉक आपकी रेंज तक पहुंचने से पहले पहले कुछ परसेंट के मूव्स दिखा देता है, हम उसको ट्रेड नहीं करते हैं। अगेन जब प्राइस मेरी रेंज तक पहुंचा तो देखिए टाइम खत्म हो चुका है, intraday का टाइम तो अब तो खत्म ही हो गया है। 1:30 के बाद प्राइस पहुंचा है वहाँ पर, कितना समय ही बचा है मेरे पास। सो अब हम यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे अपना, हम यहाँ पर अपना ट्रेड नहीं डालेंगे, ना ही हम बाई करेंगे ना ही सेल करेंगे, बिकॉज प्राइस हमारी रेंज पर बहुत बाद में पहुंचा है और काफ़ी सारा मूव्स इसके अंदर हो चुका है। अब देखिए आपको अगर हम इन शॉर्ट समझाएं तो लो से हाइस की तरफ जो मेरा प्राइस गया है ना, ये जा चुका है। अब अगर एक स्टॉक इतना मूव कर गया है तो वो और कितना मूव करेगा, ऑलरेडी वो इतना मूव कर चुका है। अब हम क्या चाहते हैं कि क्या वो अपर सर्किट लगा देगा आपके लिए? कुछ नहीं होगा। इस स्टॉक अगर आपकी एंट्री से पहले, सो अगर एक सफिशिएंट मूव आपको उसने दिखा दिया है, हम उसके अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। एंड अब बारी आती है 27 की। ओके, 27 का स्ट्रक्चर देखिए आप, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। बहुत सारे ट्रेडर्स होते हैं जो कि इस तरह के मूव में ट्रैप होते हैं। किस तरह से हम बीपीसीएल को या फिर 27 का चार्ट या कोई भी स्टॉक हो सकता है आपका, किसी भी स्टॉक का मूवमेंट हो सकता है। देखिए यहाँ पर अगर हम देख पा रहे हैं कि हमें स्टॉक के अंदर एंट्री लेनी है। अब यहाँ पर देखिए हमने क्या किया था, जो स्टॉप लॉसेस डिफाइंड किए थे ट्वेंटी फोर्थ के अंदर, ट्वेंटी फोर्थ को देखिए क्या हुआ था, 915 का लो ब्रेक करने के बाद में यहाँ पर एक स्विंग लगा था। मतलब आप इसको देख सकते हैं आराम से कि यहाँ पर एक स्विंग लगा हुआ है, स्विंग डिफाइंड है, हाई लो और ये हाई और उसके बाद में लो मेरा ब्रेक हो गया। ओके, तो यहाँ पर दो स्टॉप लॉस निकल करके आ रहे हैं कि हम यहाँ पर भी अपना एक स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। उसके बाद में जो मेरा 915 का हाई है यहाँ पर भी हम अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। ओके, ये स्विंग्स के थ्रू और 915 की कैंडल, बिकॉज अब यहाँ पर जो स्टॉप लॉसेस लगेंगे भी हमारे, तो सबसे ज़्यादा सेफ स्टॉप लॉस बनेगा हमारा इस मदर कैंडल का हाई। यहाँ पर हम अपने स्टॉप लॉसेस लगा सकते हैं और इसका जो सेकंड लोवेस्ट थोड़ा सा बोल सकते हैं कि अनसेफ जोन होगा, बट हम अपने स्विंग के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। इसको थोड़ा सा अवॉइड करके आप 915 या फिर मदर कैंडल के हाई के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगाइए। अब हम आ जाते हैं अपने 27 पर। यहाँ पर दोनों ही कंडीशंस में मार्केट ने आपका सपोर्ट नहीं किया। अगर हम इस कैंडल के नीचे एंट्री भी लेते हैं तो देखिए यहाँ पर किसी भी तरह का कोई स्विंग नहीं बना है।
कोई स्विंग नहीं है। 915 का लो ब्रेक हुआ, आप यहाँ पर स्टॉप लॉस कहाँ लगाओगे? अगर हम 915 के हाई के ऊपर स्टॉप लॉस लगाएंगे तो ये बहुत बड़ा स्टॉप लॉस होगा। मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। कितने रुपए का स्टॉप लॉस है? लो से एंड हाई तक अगर हम स्टॉप लॉस देखिए दो परसेंट की कैंडल बनी है। क्या तीन हज़ार रुपये के स्टॉक, तीन सौ रुपये के स्टॉक को ट्रेड करने के लिए हम सात रुपये का स्टॉप लॉस लगाएंगे? अगर हम सात रुपये का स्टॉप लॉस लगाएंगे तो टारगेट क्या लेंगे, चौदह रुपये का या इक्कीस रुपये का? हम क्या चाहते हैं कि ये स्टॉक चार पाँच परसेंट अभी और चलेगा? बहुत कम होता है, ऐसा इम्पॉसिबल होता है। नॉर्मल मार्केट में कोई स्टॉक दो से तीन परसेंट चलेगा, उसके बाद वो साइडवेज हो जाता है। हाँ, कोई बहुत बड़ा ब्रेकआउट आया तब हो सकता है कि प्राइस आपका छः परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट चलता है, बट ऐसा बहुत कम होता है। लेकिन जब हम ट्रेड करें तो यही मान करके करेंगे ना कि नॉर्मल मार्केट है, दो तीन बस, इससे ज़्यादा स्टॉक नहीं चलेगा, दो परसेंट, तीन परसेंट, बहुत ज़्यादा है चार परसेंट। बट अगर कोई बी पी सी एल ही है, मान लीजिए आप इसके अंदर दो परसेंट का स्टॉप लॉस लगा दोगे तो क्या दो परसेंट वो स्टॉक अभी और चलेगा आपके लिए? तो इस केस में हम क्या करेंगे कि जब मेरे पास इतना बड़ा स्टॉप लॉस आएगा तो हम ट्रेड को अवॉइड कर देंगे, नहीं करेंगे जब तक मेरे मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग स्टॉक हमको नहीं मिलेगा, हम ट्रेड ही नहीं करेंगे। दूसरा, अब मेरे पास स्टॉप लॉस लगाने के लिए यहाँ पर कोई स्विंग भी नहीं है। जब स्विंग नहीं है मेरा स्टॉप लॉस लगाने के लिए तो यहाँ पर भी हमको ग्रीन सिग्नल नहीं कि हम अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करें, यहाँ से भी हम कैंसिल करेंगे अपने ट्रेड को। छोटे छोटे पॉइंट्स हैं ये, जैसे जैसे आप मार्केट में आगे बढ़ते जाओगे, जैसे जैसे काम करोगे ना, वैसे वैसे सारी चीज़ें आपको मालूम पड़ती रहेंगी। ओके, सो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा, कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा इससे। ओके, बट जिस भी स्टॉक के अंदर प्रोबेबिलिटीज़ होती हैं, ऐसा नहीं है कि जो हम पब्लिक ग्रुप में स्टॉक शेयर करते हैं वो चलते नहीं हैं, या फिर वो हाई प्रोबेबिलिटीज़ के स्टॉक नहीं होते। अच्छे स्टॉक होते हैं, अच्छी रेंज पर होते हैं, अच्छे लेवल पर होते हैं। हम उसका इंपॉर्टेंट लेवल आपको मार्क करके देते हैं, वहाँ से आप मार्केट को देखिए क्या लगता है आपको, ऑब्जर्व कीजिए, अपनी एनालिसिस उसके अंदर आप ऐड कीजिए। ओके, सो टेलीग्राम चैनल का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में, आप ज्वाइन कर सकते हो, बहुत कुछ आपको वहाँ से सीखने को मिलेगा। So thank you, good bye and we will meet again.